हालो दोस्तों आज मैं एक नए रेसिपी लेकिया गई हूँ आज हम बनानी जा रहे हरी अंडा रेसिपी बहुत ही टिस्टी है यह रेसिपी चले बनानी शुरू करते हैं मैंने यहाँ पर अंडा बोयल करके तायार कर लिया है और इसी तरह से काट कर रही हूँ मैं अंडे को इस तरह से काट करने से फ्राई करने का टाइम में चटने नहीं नहीं तो फूटने के लिए डर होते है चले अभी इसको हम रेडी कर देंगे और मैंने यहाँ पर पेन लिय के कि文 yarn hour डालने के बाद हम यहाँ पर अंड़ा कोा डालने के बाद अच्छी सा एक मिनट दो मिनट तक हमें एṣ को इसको उलड़ पुलर करके थोरी से डिंड ऐन तक हमें फ्राइ करेंगे आर कल rocks सब्सक्राइब के Kennes के लिए अभी हम Chest Gravy बनाने के लिए तायर करते हैं मैंने यहां पर प्यास लिया है चोटी साइस में दो प्यास लिया है और हम यहां पर अधरक और लसण और हारे मिर्ष पि लिया है यह देखें इसको भी हम दालके मिक्सर में अच्छी सी पेस्ट बनाएंगे ग्रेवी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर खुब सारा धन्या पता भी लिया है आप हरे मिर्च कम ज़ड़ा कर सकते है और इसको हम अच्छी सी पीस के तायर कर लेंगे और मैंने यहाँ पर आंडा को fry करने के लिए रखिया था उसको हम इहाँ पर निकाल देंगे एक Ball पर अभी यहाँ पर oil add नहीं करेंगे इसी oil पर बनाइएंगे और यहाँ पर हल्दी और red chili powder और अल्रैड़ी है मैंने यहाँ पर काली मिरिच 3-4 diferपीस डाली हुई है दो लॉंग डाली हुई है और दो छोटी ओला हरी एलाइची भी डाली हुई है फ्लेवर अच्छी आनी के लिए इसको हम इस तरह से मिक्स कर देंगे उसके बाद जो हमने पीस के तायर कर लिया था वो यहाँ पर डाल देंगे मिडियूम फ्लेम करके हमें इसको एक दो मिनिट तक अच्छी सी भूननी होंगे अभी हम इस तरह से मिक्स करने के बाद यहाँ पर मस्ला पाउडर भी डाल देंगे अच्छी सी इसका ग्रेवी में पग जाएंगे अब ये मसला पगनी के लिए हमें यापर स्वादान सर नमक डाल दिंगे जिरा पाउडर एक चमस लिया है और हाफ टीस्पून गरम मसला पाउडर अब ये सब चीजों को अच्छी से मिक्स करेंगे मैंने यापर धन्या पाउडर यूस नहीं किया है क्योंकि मैंने यापर हरियोला धन्या पाता खुब सारा लिया था इसलिए मैंने एट नहीं किया है आप चाहे तो एट पी कर सकते है वी इस तरह से मिक्स करते हुए हमें ग्रेवी को पकाएंगे और ये दिखिए खुब सारा पानी था वो सब सुग गया है और अच्छी से मसला पके रेडी हो गई है अभी और पी पकानी है मसला को मैं यहाँ पर दो चमस दही ले रही हूँ गेस का फ्लेम को ओफ कर दिया है और इसको अच्छी से इस तरह से मिक्स कर देंगे नई तो फटनी के लिए दर होते है जब भी दही डालेंगे गेस का फ्लेम ओफ कर देंगे उसके बाद दही डालने के बाद इस तरह से मिक्स करके पकाएंगे मसला को और एक मिनिट तक हमें इस तरह से मसला को पकाएंगे अच्छी से चलाते हुए और यह देखिए मसला अची से पक्के तायर हो गया है अभी अभी हम यहाँ पर साइट पर मैंने गरम पानी करके रेडी किया है उसको हम यहाँ पर डाल देंगे अब ग्रेवी किस हिसाब से बना रहे हो वो हिसाब से पानी एड़ कर सकते है लेकिन मैं यहाँ पर थोड़ी से थीकनेस ग्रेवी रख रहे हो इसलिए मैं पानी थोड़ी थोड़ी से करके एड़ कर रहे हो कहीं ज़्यादा ना हो जाए इसलिए मैं थोड़ी थोड़ी एड़ कर रहे हो यहाँ पर यह दिखे, मैं यहाँ पर ग्रेवी अंदाज से डाल रही हो, पानी आप उसी हिसाब से डालेगा, नहीं तो आप ज़्यादा पतलब भी मत बनाएगा, थोड़े सी ठीकने से रखे, उसमें टेस्टी लगते है और इस तरह से पानी एड़ करने के बाद हमें इसको मेडियूम फ्लेम हाई नहीं करेंगे, लोई करके पकाएंगे अच्छी से, उबल आनी देंगे एक बड़ अच्छी से, उबल आ गई है यह देख सकते आप, और इतने अच्छी टेक्स्टर बन रहे है ग्रेवी के, यह दे और मैं यहाँ पर दो चमस क्रीम डाल रही हूँ, यह देखें, यहाँ पर क्रीम भी डाल दिया है अभी, और इहाँ पर इस तरह से मिक्स करने के बाद देख सकते हैं, आप कलर में बहुत ही चेंच आग गई है, इस तरह से मिक्स करके इसको हम उबलने देंगे, उसके बाद जो हमने फ्राय करके अंडा रखी हुई थी, इसको भी डाल देंगे यहाँ पर और मैंने यहाँ पर एक चमस कसुरी मेथी भी डाल दिया है अपको पसन ओदो डालेगा, नेदिस की पी कर सकते है और यहाँ पर अंडा को डाल दिया है और इसका ओपर में मैं ग्रेवी डाल दूँगी अच्छी से अंदर तक जाए ये दिखें इस तरह से मिक्स कर दिने के बाद हमें धकन लगा देंगे धकन लगा के एक मिनिर तक हमें अच्छी से बॉयलानी देंगे अच्छी से उबल आने देने के बाद गेस का फ्लेम को ओफ कर दूँगी गेस का फ्लेम को ओफ करने के बाद धकन खोल के देखते हूं मैं एक बार ये दिखें बहुत ही अच्छी लग रहे हैं आप देख सकते हैं मेरे अंडा रेसिपी बनके तयार हो गया है अब हम यहाँ प खाएगा बहुत ही पसंद आने ओला रैसीपी है अपको पसंद आए तो प्लीस कॉमेंट भी करडीजेगा । और शेर भी करडीजेगा जो भी इस video पे जटो जो कर आई है प्लीस आपकर प्यार इस तरह से बना के रखे हम रोज पार टो वीडियो ले कर आते रहेगे। ये देख सकते हैं आप मेरा ग्रेवी आपको दिखा रही हो किस तरह से बनके तयार हो गया है ये दिखें नान रोटी की साथ हो या परठा का साथ या चावल की साथ मिखाएगा बहुत ही पसंदानी ओला रेसिपी है इसी तरह से नई नई वीडियो लेके में फिर आती रहोंगे ये देख सकते हैं आप इतने अच्छे बनके तयार हो गया है तब तक के लिए बाबाई